सो हाय गाइस, कैसे हो आप? I hope सभी अच्छे होंगे और पढ़ाई भी आप सभी की बढ़िया तरीके से चलती होगी। ठीक है, तो दोस्तों आज के स्पेशल वीडियो में हम देखेंगे हिस्ट्री के वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो रहेगा राजपूत काल। तो आपको पता है राजपूत काल से भी एग्जाम में क्वेश्चन बन ही जाते हैं। तो इस वीडियो में राजपूत काल से बनने वाले सभी इम्पोर्टेंट सवाल जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे जाने की संभावना है, उन सभी को इस वीडियो में मैं कवर करूंगा। तो वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल लगने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करते हैं। पूर्व मध्यकालीन भारतीय इतिहास में 750 ईसा पूर्व से 1200 ईसा पूर्व तक का समय मुख्यतः माना जाता है। तो इस बीच का जो समय माना गया है उसे बोलते हैं राजपूत काल, राजपूत काल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है, 712 ईसा पूर्व में सिंध पर अरबों के आक्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था? तो सिंध पर अरबों के जो आक्रमण हुआ था उस समय जो शासक था दाहिर था। कौन था? दाहिर, याद रखना इसे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, सर्वप्रथम भारत में जजिया कर लगाने का श्रेय सिंध के विजेता मोहम्मद बिन कासिम को दिया जाता है। उसने किस वर्ग को इस कर से पूर्णतः मुक्त कर रखा था? तो किस वर्ग को मुक्त रखा था? तो ब्राह्मण वंश, याद रखिएगा, ब्राह्मण वर्ग को। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। किस ग्रंथ के उल्लेख के आधार पर यह माना जाता है कि मलेच्छों के अत्याचार से त्रस्त होकर महर्षि वशिष्ठ ने अत्याचारियों के विनाश हेतु आबू पर्वत पर एक यज्ञ किया? यज्ञ के अग्निकुंड से चार राजपूत कुलों, जिसमें कि था परमार, सोलंकी, प्रतिहार और चौहान वंश का जन्म हुआ था। तो किस ग्रंथ के आधार पर यह माना जाता है? तो यह माना जाता है पृथ्वीराज रासो जो ग्रंथ है इसके आधार पर ऐसा बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो दिल्ली नगर है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो दिल्ली नगर की जो स्थापना की गई थी ये तोमरों के द्वारा की गई थी। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखना। तो विजय स्तंभ का जो निर्माण कराया था वह कराया गया था राणा कुंभा के द्वारा।
क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था? तो भारत पर जो पहली बार आक्रमण किया था वह किया गया था दोस्तों अरबों के द्वारा, अरबों के द्वारा। नेक्स्ट सवाल, पृथ्वीराज रासो निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखा गया था? इसे मोस्ट आईएमपी लगा लीजिए, पूछा जाता है और हो सकता है आपकी एग्जाम में भी पूछ लिया जाए। तो पृथ्वीराज रासो जो लिखी गई है ये चंद्रवरदाई के द्वारा लिखी गई है। अगला सवाल, यहाँ पर आपको सही मिलान करना है कि किस राजवंश की कौन सी राजधानी थी। तो देखिए यहाँ पर जो प्रतिहार वंश है इसकी राजधानी थी कन्नौज। ठीक है, चंदेल राजवंश की अगर मैं बात करूं तो इनकी राजधानी थी खजुराहो। परमार या पवार वंश की जो राजधानी थी वह थी धार। और चौलुक्य या सोलंकी जिसे कहा जाता है उनकी राजधानी थी अनहिलवाड़ा। तो ऑप्शन के अगर थ्रू देखा जाए तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर ग्यारह सौ ईसा पूर्व में निर्मित निर्मित मंदिर जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर भी प्रधानता रखता है तो वह कौन सा मंदिर कहलाता है? तो वह मंदिर है त्रिभुवनेश्वर लिंगराज मंदिर। नेक्स्ट सवाल, दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? आईएमपी सवाल। तो दिलवाड़ा का जो मंदिर है यह मंदिर स्थित है आबू पर्वत पर, आबू पर्वत पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण किसने किया था? तो खजुराहो स्थित मंदिरों का जो निर्माण किया गया था यह किया गया था दोस्तों चंदेल राजपूतों के द्वारा। किसके द्वारा? चंदेल राजपूतों के द्वारा। नेक्स्ट सवाल है, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो विजय स्तंभ जो स्थित है यह स्थित है चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पर? Chittorgarh. Next question fourteen number question है, लिंगराज मंदिर की नींव डाली थी। तो लिंगराज मंदिर की जो नींव डाली गई थी ये डाली गई थी नरसिंह देव के द्वारा, नरसिंह देव के द्वारा। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईसा पूर्व में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? यह भी इम्पोर्टेंट सवाल है। तो गुजरात का शासक था जो वह कौन था? तो भीमदेव प्रथम, भीमदेव प्रथम यहाँ पर राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी है? तो मिताक्षरा वेरी इंपॉर्टेंट बुक मानी मानी जाती है दोस्तों। तो मिताक्षरा जो लिखी गई है तो किस हिंदू विधि पर लिखी गई है? तो यह लिखी गई है विज्ञानेश्वर पर, Vijnaneshwar. Next question, black पेगो ब्लैक पगोड़ा है, ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है, ब्लैक पगोड़ा। तो ब्लैक पगोड़ा क्या है दोस्तों? तो यह है कोणार्क में स्थित, कोणार्क में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर आपको फिर से बताना है किस राजवंश की कौन सी राजधानी है। तो दोस्तों इस टॉपिक से भी क्वेश्चन बन ही जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो बताइए, जो चौहान वंश है इनकी राजधानी मानी जाती है अजमेर। जो गढ़ गढ़वाल या राठौर जो राजवंश है इनकी राजधानी मानी जाती है कौन सी? कन्नौज। अगर मैं बात करूँ सिसोदिया वंश की, तो सिसोदिया वंश की जो राजधानी मानी जाती है वह चित्तौड़ मानी जाती है। और कलचुरी जो राजवंश है इनकी राजधानी मानी जाती है त्रिपुरी। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल 19 नंबर क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। राजस्थान के इतिहास का प्रणेता किसे कहा जाता है? तो राजस्थान के इतिहास का जो प्रणेता कहा जाता है वह कहा जाता है कर्नल टाड को, कर्नल टाड को। नेक्स्ट सवाल 20 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर आपको सही मिलान करना है, किस राजवंश का किस राज्य क्षेत्र से संबंध है वह आपको बताना है। तो देखते हैं, जो चौहान वंश है इनका संबंध है अजमेर से, ये आपको अभी पहले बताया मैंने। प्रतिहार का अगर मैं बात करूं तो प्रतिहार का भी आपको पहले बता चुका हूं, कन्नौज से संबंध है। परमार वंश का संबंध है मालवा से और सोलंकी वंश का है काठियावाड़ से। तो यहाँ पर भी option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, 21 नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर भी आपको फिर से सही मिलान करना है दोस्तों। तो चंदेल जो है वो किस राज्य से संबंधित है? तो बुंदेलखंड राज्य क्षेत्र से संबंधित है। कलचुरी की बात करूं तो यह चेदी राज्य क्षेत्र से संबंधित है। राठौड़ राजवंश जो है यह कन्नौज से संबंधित है और गुहिलोत जो है यह मेवाड़ राज्य क्षेत्र से संबंधित है। तो यहाँ पर भी option number A right answer हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर फिर से आपको सही मिलान करना है। तो चौहान जो राजवंश है दोस्तों यह किससे संबंधित है? तो वासुदेव से। सॉरी, यहाँ पर आपको संस्थापक बताना है। तो चौहान जो राजवंश है इसके संस्थापक थे वासुदेव। ठीक है, परमार जो राजवंश है इसके संस्थापक कौन माने गए थे? तो सियक द्वितीय। सोलंकी राजवंश के जो संस्थापक माने गए थे वो है मूलराज प्रथम। और चंदेल राजवंश के जो माने जाते हैं नन्नुक चंदल। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question 23 number question, यहाँ पर आपको बताना है गलत जोड़ा, ठीक है, जो कि सुमेलित नहीं है। तो चंदेल राजवंश के जो संस्थापक थे नन्नुक चंदेल, तो ये तो यहाँ पर राइट है। कलचुरी के जो संस्थापक थे कोक्कल प्रथम, तो ये भी यहाँ पर राइट है। गढ़वाल के जो संस्थापक थे वह थे चंद्रदेव, तो ये भी बिल्कुल राइट है दोस्तों। लेकिन जो राष्ट्रकूट के विजयालय जो संस्थापक बताए हैं ये यहाँ पर गलत मिलान है। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर होगा, जो कि गलत जोड़ा है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं, ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, हरिकेली नाटक का रचयिता है। तो हरिकेली नाटक का जो रचयिता माना गया है वह कौन माना गया है? तो चौहान शासक विग्रहराज। ठीक है, चौहान शासक विग्रहराज यहाँ पर राइट आंसर होगा option number A. Twenty five number question है, किस नाटक के कुछ अंश अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद की दीवारों पर अंकित है? तो किस नाटक का? तो याद रखिएगा हरिकेली, हरिकेली यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। Next question twenty six number question है, रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन खिलजी की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, उसके पति का नाम है, तो उसके पति का नाम था राणा रतन रतन सिंह, राणा रतन सिंह। नेक्स्ट सवाल, विक्रमशिला शिक्षा केंद्र के संस्थापक का नाम है। तो विक्रमशिला शिक्षा केंद्र जो है इसके संस्थापक माने जाते हैं धर्मपाल। वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है, आईएमपी लगा लीजिएगा, काफ़ी बार एग्जाम में ये देखने को मिला है। 28 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मंदिर परिसर में एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है जिसे भारत की विशालतम नंदी मूर्ति माना जाता है? तो किस मंदिर परिसर में है यह? तो यह स्थित है दोस्तों कंदरिया महादेव मंदिर, और ये भी इम्पोर्टेंट सवाल रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से किसे एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त है?
तो किसे नए संवत चलाने का यश प्राप्त है? तो यह है लक्ष्मण सेन को, लक्ष्मण सेन को। अगला सवाल थर्टी नंबर क्वेश्चन, गीत गोविंद के रचनाकार जयदेव किसकी सभा को अलंकृत करते थे? तो जो जयदेव थे ये अलंकृत करते थे लक्ष्मण सेन की सभा को। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन, किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? तो सोमपुर महाविहार को जो निर्माण करवाया गया था ये धर्मपाल के द्वारा कराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली से निर्मित थे? तो भुवनेश्वर और पुरी के जो मंदिर हैं यह निर्मित थे नागर से। किससे? नागर से। Next question thirty three number question, राजवंश जो कन्नौज पर आधिपत्य स्थापित करने में त्रिकोणीय संघर्ष में उलझे हुए थे, तो कौन कौन उलझे हुए थे दोस्तों? तो याद रखिएगा पाल, प्रतिहार एवं राष्ट्रकूट। तो ऑप्शन के थ्रू देखा जाए तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन, भारत में सर्वप्रथम प्रथम आक्रमणी आक्रमणकारी थे। तो भारत में जो प्रथम आक्रमणकारी माने गए थे वह माने गए थे मोहम्मद बिन कासिम। आईएमपी क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है। नेक्स्ट सवाल है, जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में है? तो ये तो I think आपको पता होगा। तो जगन्नाथ जो मंदिर है ये उड़ीसा में आता है। अगला सवाल थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन, पुरी में स्थित कोणार्क के विशाल सूर्यदेव के मंदिर में निर्माता थे। तो सूर्यदेव के मंदिर के जो निर्माता थे वह थे दोस्तों नरसिंह प्रथम। याद रखना इसे, नरसिंह प्रथम। नेक्स्ट सवाल, अजय पाल संस्थापक थे। तो अजय पाल जो संस्थापक माने गए थे यह माने गए थे अजमेर के। किसके? अजमेर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कविराज के नाम से विख्यात था? तो कविराज के नाम से विख्यात था भोज परमार, भोज परमार। नेक्स्ट सवाल, भोज परमार द्वारा रचित पुस्तकें हैं। तो कौन कौन सी बुक लिखी गई है? तो दोस्तों याद रखिएगा, सम्रांगण सूत्रधार ये तो लिखी गई है, सरस्वती कंठाभरण ये भी लिखी गई है, योग सूत्रवती ये भी लिखी गई है और आयुर्वेद सर्वस्व ये भी लिखी गई है। तो चारों बुक लिखी गई है भोज परमार के द्वारा, तो याद रखना इसे।
नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं। सम्रांगण सूत्रधार का विषय है, तो सम्रांगण सूत्रधार का जो विषय है वह कौन सा होगा? स्थापत्य शास्त्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, उसकी मृत्यु से धारा नगरी विद्या और विद्वान तीनों ही निराश्रित हो गए। यह उक्ति किस शासक के संबंध में है? तो यह किस शासक के संबंध से संबंधित है दोस्तों? तो यह भोज परमार से ही संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शासक के राज दरबार में जैन आचार्य हेमचंद्र को संरक्षण मिला था? तो हेमचंद्र को जो संरक्षण मिला था यह मिला था दोस्तों जयसी सिद्धराज एवं कुमारपाल के राज दरबार में। तो याद रखिएगा ए एवं बी यहाँ पर दोनों राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, वह प्रथम भारतीय शासक कौन जिससे तुर्क आक्रांत मोहम्मद गोरी का सामना हुआ एवं जिसने मोहम्मद गोरी को परास्त किया? तो इम्पोर्टेंट सवाल रहेगा ये भी। तो वह कौन सा शासक था? तो वह शासक था दोस्तों भीम द्वितीय। भीम द्वितीय यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो उम्मीद है सारे क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। अगर वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमेशा की तरह मिलते रहें। आपको बता दूं मैंने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किया है। History, Indian geography, polity, economics सभी को मैंने topic wise, chapter wise, objective के रूप में कवर किया है। अगर इन वीडियोस को देखना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप ज़रूर देखिएगा, काफ़ी सारी हेल्प होगी आपको। तो उम्मीद यही करूँगा कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे, ज़रूर सपोर्ट करोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट।